मैं यह नहीं चाहता कि government बान करें मैं यह चाहता हूँ कि हम यह बंद करें असली मर्दे तो त्रेट सो दिन दो चैनेंज करके दिखा जब तुम्हारे बड़े तुम्हें कुछ अच्छा करने के लिए कहते हैं तो क्या तुम उनकी सारी बात मानते हो नाइ तो फिर मुझसे क्यों आशा रखते हो कि मैं ये बात मानूँगा सलील जामदार तेरी बैंट की ये सलील जामदार के काम है उसी ने सनी लियोनी को ऐसा सराप दिया है कि वो ऐसी दिखती है जैसे उसने रोहित खत्री का प्रोटीन से एक पी लिया हो आज बाप लोगो ऐसा ड्रिंग बना कर दिखाऊंगा जिससे आपकी जो प्रोटीन की पूरे दिन में रिक्वार्मेंट है वो बहुत धत्त पुरी हो जाएगी कुछ देर पहले तक मैं गुसे में था लेकिन फिर समझ में आया कि सब का अपना अपना भाग्या है मोटी पिन से पर क्या हो यह किसी के पास मोटी पिन ना हो नई यह मैंने अपने बारे में नहीं का मेरे एक दूर का दोस्त है यह उसके बारे में है मैं पूरे सम्मान पूर्वक बोल रहा हूँ, मैं तुम्हारी गुप मार लूगा, यदि तुम्हे वो तबले वाला बेक्ग्राउंड मुजिक बजा है, वो भी मुझपे मुजिक क्यों यार दिन दर भी मलखाते रहते हो, अब तुम्हे भी मन नहीं चोड़ी ना तुम्हे ब्रेक अप कर लूगी हम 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 आचे ना ब्रेक अप आचे ना बार बार, बार बार आज़ाते है, बच्छों लिए विमल्क होते रहते हो, निकल रहते हो विमल्क की पुडिया के लिए हमारे मुकेश बया ने ब्रेक अप कर लिया, ये थी एक साल पहले की कहानी, अब देखिए आगे की कहानी अफसोस, मुकेश बच नहीं सका, और वो सिर्फ 24 साल का था, खैनी, पान, गुटका, पान मसाला, सब जान लेवा है अंडी, बंडी, संडी, जो हिले वो विशे देखा जा, ये तो तीनों हिल रही है, तो इसका मतलब मैं क्या समझू कि ये तीनों क्या है तो बहुती प्यारा वर्ड दिया गया यार, क्या नाम था उस वर्ड का यार, वो बड़ा प्यारा था ये जो हमारी सस्ती सन्नी लियोनी और मिया खलीपा बोल रही है इसे शारी रिक्कमजोरी कहते हैं, जो तुम सुबसे हम अपने पलास से पलास चोबे से चोबे बिढाते हो, ये उसका परिणाम है पर ये कमजोरी मैं इन लोगों में ज्यादे दिनों तक नहीं रहने दूगा, जानते हो कैसे, क्योंकि इस वीडियो के स्पोंसर है जापानी तेल, तु इसे एक बार लगा और दस बार पेल, तुझे लगेगा कि तु ही सर्वशक्ति साली है, तु ही असोध्धामा है और यदि तुझे इस मिया खलीफा की तरे डालने में नहीं डलवाने में रूची है, तो लगा जापानी तेल और लंबा छोटा मोटा पतला, सबका जटका जेल, जापानी तेल, नियम वैशरते लागू इन सुरेश चचा को कोई मवाली नहीं समझरा, बलकी इनके उखड़े पर जो भावनाई वैक्त हो रही है, उन्हें देखके ऐसा लगता है कि कोई मवाली इने उठाके लाया है इस टिक टोक वीडियो में नचाने के लिए, कब तक नचाओगे? किसका बच्चे है? क्या? तू किसका बच्चे है? मेरे ममी पपका बच्चे है? ममे पपका बच्चे है? ममे पपका बच्चे है? मेरे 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 जिसे मैं बहुत प्यार करता हूँ, I love you champa, यह मेरी गल्फरेन है दोस्त बंद करो हाथ जोड के मैं मैं मोधी साथ जी गुजारिश करता हूँ अब लोग यह बोलते हैं हम लोग बेड़ियो बनाते हैं पढ़ते नहीं है तो हम लोग नहीं पढ़ेंगे क्या करेंगे आदेखो बच्चे विधाल ले विध्या का केंद्र है तो वहां पर जाके पढ़ाई करनी चाहिए तो मिरी बात अब टीक है तो मित्र आज के लिए इतना टिक टोक वाला विश्परियाप्त है धन्यवाद